हेलो बेटा, हेलो, कैसे हो आप सब? आप सभी का मैं वेलकम करती हूँ अपने प्यारे से यूट्यूब चैनल जागृति NEET JEE classes. तो आज मैं आप लोगों को पढ़ाऊँगी जो है, मैं तो मतलब ब्लैक बोर्ड पे पढ़ाने की पूरा सेटअप तैयार की थी बेटा, बट हो नहीं पाया, इसलिए मैंने इसका स्क्रीनशॉट लेके और इसको मैं पढ़ा रही हूँ ताकि जो मैंने बनाया है मतलब आप लोग तक जो पहुँचाना चाहती थी जो है केमिस्ट्री का आगे का लेक्चर वो कर सकूँ। तो मैंने एक छोटा सा ही वीडियो बनाया है, तो जो मेरा केमिकल बॉन्डिंग सीरीज है उसके जस्ट आगे का है ये लेक्चर, ठीक है। तो आप देखते हैं जो है, तो मैंने आपको कहाँ तक पढ़ा था, मैंने आपको पाई और सिग्मा बॉन्ड पढ़ाया था कि पाई सिग्मा बॉन्ड क्या होते हैं, कैसे बनते हैं, दोनों में डिफरेंस क्या क्या है, ठीक है। तो आज हम ये बताएंगे कि अगर मतलब दो ऑर्बिटल के मिक्सिंग से किस तरह के बॉन्ड बनते हैं, सिग्मा बॉन्ड बनता है, पाई बॉन्ड बनता है, तो उसका नेचर हमको पता करना है, ठीक है। तो आज आओ देखते हैं, एक मिनट ब्रश ले लूँ मैं, ब्रश हम्म तो कह रहा है फाइंड द nature of जो है बॉन्ड का नेचर बताना है। तो पहला नंबर देखो एस ऑर्बिटल, और जब दो एस एस ऑर्बिटल आपस में मिक्स करते हैं तो किस तरह का बॉन्ड बनता है, आप बताइए। कुछ मैंने कहा था दो एस है, दो एस क्या होते हैं, बॉल शेप होते हैं, राउंड राउंड होते हैं, तो इनके ओवरलैपिंग से मिक्सिंग से हमेशा सिग्मा बॉन्ड बनता है। किस तरह का बॉन्ड बनता है, सिग्मा बॉन्ड बनता है। अगर कहीं भी अगर एक ऐसा ऑर्बिटल है, दूसरा कोई भी हो, लेकिन अगर एक एस ऑर्बिटल है ना, तो आप आंख बंद करके, मतलब एकदम आंख बंद करके वहाँ पे आप सिग्मा बॉन्ड लगाएंगे, ठीक है। तो जहाँ जहाँ एस है, एस है उसमें आप तुरंत बता दीजिए कि यहाँ पे जो बॉन्ड बनेगा वो सिग्मा बनेगा, सब में सिग्मा बॉन्ड बनेगा जहाँ जहाँ एस है। अब आओ देखो पी एक्स और पी एक्स, इसमें भी एक एक्सिस है, पी एक्स पी एक्स है, लेकिन एक सिंगल एक्सिस पे, और अगर सिंगल एक्सिस है, एक से ज़्यादा एक्सिस है तभी पाई बॉन्ड बनेगा। एक एक्सिस है ये वाला देखो पी एक्स पी एक्स, तो यहाँ पे भी आपका सिग्मा बनेगा क्योंकि एक सिंगल एक्सिस है, ठीक है। अब पी वाई पी आई, यहाँ भी वही बनेगा सिग्मा बॉन्ड क्योंकि सिंगल एक्सिस है, क्या है, सिंगल एक्सिस है, ऐसे सिग्मा बॉन्ड बन गया। देन आपका पी जेड पी जेड, यहाँ पे भी सेम वही कहानी है, यहाँ पे भी क्या बनेगा जो है, यहाँ पर भी आपका सिग्मा बॉन्ड बनेगा। अब देखो नीचे वाले में यहाँ दो आ गए, वाई और Z axis, P X P X तो है लेकिन यहाँ दो आ गए, वाई और जेड एक्सिस, एक्स और जेड एक्सिस, तो यहाँ पे आपका बनेगा पाई बॉन्ड। जब दो जैसे मोर देन जो है वन एक्सिस होगा तो वहाँ पे पाई बॉन्ड आएगा, नहीं तो आपका हमेशा सिग्मा बॉन्ड रहेगा। अच्छा, आप कमेंट करके बताइए जल्दी से कि सिग्मा और पाई बॉन्ड में कौन सा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है, ठीक है, और कौन सा मोर रिएक्टिव होता है। आप जल्दी जल्दी आंसर करके ये कमेंट में, और मैंने पढ़ाया है तो आपको बताना पड़ेगा, इससे ये पता चलेगा कि आपने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है। और जो नहीं पढ़े हो प्लीज़ बेटा जाके देखो लेक्चर और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। All the best.
Bye bye, good luck.